प्रधान को तथा कथित महिला पत्रकार ने दीद धमकी सुमेरपुर विकास खंड की ग्राम पंचायत हेलापुर के ग्राम प्रधान को एक तथा कथित महिला पत्रकार ने गाली गलोच करते हुए फरजी मुकदमे में फसाने की धंकी देने पर प्रधान ने मामले की शिकायत पुलिस चौकी कुछ अच्छा मी की है प्रधान ने खंडविकास अधिकारी से भी शिकायत करते हुए नियाय की गुहार लगाई है ग्राम प्रधान का कहना है कि हुए मामले से पुलिस अधिक्षत वजिला अधिकारी को अवगत कराएगा हेलापुर के प्रधान कमलेश निशात ने बताया कि वे सोंबवार को घर पर थे तभी दिन में करीब धाई बजे एक महिला घर पर आई और खुद को पत्रकार बताते हुए एकांत में चल कर बात करने को कहा उसके मना करने पर महिला ने आग बबुला होकर फरजी मुकदमे में फसाने की धमकी दी और मौके से फरार हो गई पीडित ने मामले की शिकायत पुलिस चौकी कुछेचा में की है साथ ही हंडविकास अधिकारी सुमेरपुर को पत्र सौप कर घटना से अवगत कराया है प्रधान का आरोप है कि ये तथा कथित पत्रकार कई प्रधानों को अपने चंगुल में फसा कर दोहन कर चुकी है ग्राम प्रधान ने कहा कि वह मंगलवार को जिला अधिकारी वब पुलिस अधिक्षक से घटना को अवगत कराएंगे कुछ हैज़ा पुलिस चौकी इंचार्ज पंकस्तिवारी ने बताया कि शिकायत मिली है मामले की जांच की जा रही है विजे शुकला उर्फ मुकुन शुकला सनाब लालता शुला रामा पो अपने चौराहे पे खड़े थे पान की डुकान बे पान खा रहे थे तीन लोग अपाचिस से आये और एक लोग वहां नीचे उतरे उनको गोली मार दिया दो गोली मारे है उसके बाद वो लोग अपा विजे शुकला द्वारा की जा रहे थी आज रामापुर चौराहे पर विजे शुकला बाद की जा रहे थी इसमें मोटर साइटल से दो लोग आये और गोली मारे जिनको इलाज के लिए जीले ठीकित साले ले आए गया यहां इलाज के दोरंगी मृत्व हो गए विजी करवाई प्रच्छी थे सांधिवस्तर तीस्तिती शामान